अब बात आती है क्या वहाँ पर अप्रोच कैसे करेंगे अब आता है नियूरो मार्केटिंग ये कॉंसेट लास्ट टेन इएर से डवलप हुआ और सारे मार्केटिंग प्रोडक्स जो आप देखते हैं वो सिर्फ नियूरो मार्केटिंग के बेस्पे जाहे आप टीवी देख अब बताए कितने सेंसेज हैं आपके पास बोलो कंकों से है आपका जो क्लाइंट है इस बंडल ओफ नंबर वन उसके पास है बोडी उसके पास है इमोशन ठीक है और उसके पास है लॉजिक आपका जो भी प्रोडक्ट है इन तीन पेरामीटर में से कम से कम दो पेरामीटर क लिए बाड़ी में जीजवा क्कुंफर्ट देता है अपके प्रोड़ुक्त में देखो कि वह क्या उसके लाइफ में इसके बाडिमी डिफरेंस करेट करता है गालता है Number two, emotions create कर पाता है कि नहीं कर पाता है क्योंकि we are not dealing with the logical people we are dealing with the people who are full of emotions यदि उनको emotions आगे, that is the energy वो drive करेंगे आपको yes बोलने के लिए, आपको product लेने के लिए तो आपका जो product है, वो emotions drive कर पाता है कि नहीं कर पाता है You check And third is, the decision making power and logic says, मेरे को फाइदा होना चाहिए यदि मैं ये खरूँ नहीं तो मुझे ऐसा लर्णना चाहिए कि उससे मुझे सस्ता मिल गया कहीं में कहीं मेरा profit है Right और यदि, suppose, logic में fit नहीं होता, नकिए emotions create कर देता है और उसको comfortable कर देता है, तो भी वो product लेगा ये भी body को नहीं होता है, emotions create करता है, उसी logic को feed करता है कि फाइदा होने वाला है तो भी वो product लेगा और same चीज ऐसे हैं अब आपका जो client है, ये parameter में है Now see, कि अब आपकी जो target है, उस target को आप कहां कहां satisfy करते हैं सबसे पहला ध्यान रखना है, because you are into the marketing product और dealing with the clients, body में क्या क्या होता है, बताओ, how many senses you have बोलो, एक, touch, right न, five senses आदे, अब आपके product में ये five senses को stimulate करने के लिए कुछ न कुछ होना चाहिए, eyes को देखने के लिए क्या के चाहिए, बोलो Suppose this is your product, क्या क्या, मेरी आँखी क्या के देखें Color, shape, size और बताओ, texture और बोलो और क्या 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 देखती है चीज़े Present list Perfect, इसका font size कैसा है, परह प्रॉपर रीट कर परहों है, बहुत मुश्किल हो रहा है परहबर तो जब तक मेरी आँखें मुझे stimulate में करेंगी ब्रेइन में जैसे जितने जादा neurons fire होते हैं, ब्रेइन में wiring होती है तो say yes इसलिए मेरे product में वो सारी चीज़े होनी चाहिए कि आइस से भी stimulate करें इसके साथ यदि कोई jingle bell यदि उसके साथ associated है या मैं जिस store में लेने जा रहा हूँ, वहां पर बहुत soothing, बहुत perfect music चल रही है matching to the product, यह music मेरे brain के उस area को stimulate करेगा क्योंकि मैं auditory client हो, मुझे सुन के समझ में आता है ठीक है, जब आप describe करते हैं हमने product के बारे में कि sir आप इसको लेंगे तो इसके इंग कितने समय चलती है ऐसा ऐसा होता है, और when you will see यह लोगों को देखेंगे, इतना clarity होती है उसमें, आप मैं जो जो बोल रही हूँ, यदि मेरा client auditory है आप इसको पिच्छराइस करना शुरू कर देगा और यदि आप इसको use करेंगे, तो you cannot imagine sir कि you will get a lot of appreciation because of your presentation लेकिन presentation में एक important part यह है आप देखो मैंने product के बारे में बोला लेकिन उसमें मैंने client को भी enter किया आपको नहीं पता, आप जो जो बोलते हैं क्लाइन उसको imagine करना शुरू करता है और किसी भी product के description में यदि आपने client के entry महीं कराई suppose car, car को आपको sell करना है description दिया, वेकिन description देते देते आपने यह नहीं बताया कि sir, एक बार आप car में बैटेंगे, you cannot believe कि ऐसा लगेगा, car बिल्कुल आपके लिए है and people will start talking about you, you see, you will have such a good status अब आपने बोला, he'll start visualizing the things और वो इतना proud feel करेगा, आपको पता ही नहीं चलेगा उसके brain के उस part को आपने trigger कर दिया है लेकिन आपने sir car के तारिफ की, उसकी history बता दी, geography बता दी लेकिन उसको client को enter नहीं किया He cannot visualize himself as the owner क्योंकि पहले जैसे आपको first part में बताया, आपके अंदर वो ownership आनी चाहिए जब client के अंदर वो ownership दिखने लगती है तब वो trigger करता है उसका brain का वो area कि boss ये मेरे को चाहिए You are creating the need इसलिए description में आपको धियान रखना है तो auditory हुआ तो आपकी description कैसे होने चाहिए Verbal creating the imagination Any product, छोटा हो, सुई से लेके car तक और घर तक Visual हो तो Color कैसा size, shape आपको अपने customer को, client को पहचानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जैसा वो बोलता हो और आपके email में आपके phone calls में वो कहीन कहीन link भेजेगा कि मैं किस टाइप का हूँ कैसा होगा, suppose वो visual है Let me see Right I come and see then we'll decide You pick the word वो जब बार बार देखने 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 वाली बात करेगा मतलब और visual है इसलिए मतलब जब उसके meeting deal होती है तो आपके visuals बहुत clear होना चाहिए Smiling face से Picture face से होने चाहिए Product की picture लगी है और उसके आपका sign ऐसे होना चाहिए Right क्योंकि वो picture से प्रभावित हो जाता वो color से प्रभावित होता आपकी dressing से प्रभावित हो जाएगा आप किस तरह की watch पहने किस तरह की shoes पहने उससे वो impact हो जाएगा और फिर वो आपसे influence हो के उस time पो बात करेगा यदि auditory हो तो हाँ मतलब जब उस client को deal करना है तो किस इंसान को छोड़ोगे जिसका communication skill is too hard क्योंकि वो बात से ही उसको पकड़ सकता है क्योंकि जब यह बात करता है तो वो उसको imagine करना शुरू कर देता है विजुलाइज करता है और वो उस product का owner बन जाता है उसको possess करना शुरू कर देता है और उसके बार आप उसको connect करो, convey करो, convey करो right अब all factory वाला हुआ तो आपके office में aroma होना चाहिए क्योंकि यह सारी यह याद अपना it's a phrase जब सारे neurons fire होंगे तो automatically brain wire हो जाएगा और जब brain की wiring हो जाती है मतलब customer बिलकुल ready है अब आप जो बोलो उसके लिए तो आपके office में ऐसी fragrance चलना चाहिए जो बहुत soothing, बहुत बढ़िया हो right अब क्या होना अची उसके बार और next sense कौन सा है touch touch means feel आपके office का sitting arrangement सारी चीज़े आपकी chair that should give that feel comfort उसको बहुत proud feel करना चाहिए उसको बहुत importance यदी feel हो गई मतलब समझ लो कि वो आपका बहुत perfect potential client right आप यदि ये सारी चीज़ों को आपके ad में आपके office में आपके product में यदी involved करोगे तो बताओ कि आप वहां तक approach कर पाओगे this is called neuromarketing right कि उसके सारे neurons को trigger कर दो और फिर अब यदी उसको सारे trigger किया आपने अपने net पे कर लिया social website में कर लिया सब चीज में कर लिया mail मेरी बात होगे अब वह client आपको search करता हुआ आपके पास आ गया अब जब search करता हुआ आ गया तो अब बताओ कि आपका presentation कैसा होना चाहिए कैसा होना चाहिए क्या क्या होना चाहिए suppose वह enter करता है यहाँ पर क्या क्या चीजे होनी चाहिए very warm welcome welcome खौन करेगा office में सुन्दर सुन्दर लड़के क्यों रखी जाती है क्यों रखी जाती है it's a very scientific reason that is आपने भी पाल गया नहीं जरूरी नहीं सुन्दर लड़के हैंडसम लड़के भी हो नहीं that is giving the compelling desire to get inside and get the warmth इसके reception पर अच्छी लड़का मिठाई जाती है इसके मिठाई जाती है इसके इनका communication is too good जिसके इनका warm थे जिसके इनका passion जिसके energy level हाई है and who is very very happy go lucky girl or boy आप किसी भी dull बंदे को खाउस बंदे को बैठा दो आपकी safe बुरी गई काम से possibly नहीं हो आगे बढ़ेगा इसके it's very important कि जैसे आदमी enter करता है तो he should feel important कि मिझे welcome कौन कर रहा है smile कितनी है attitude कैसा है body language कैसा है gesture कैसा है इसलिए आपके reception में जो भी बैठता है उसको इस बात की training देना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है and again number two जो reception में तीन लोग चाल लोग जितने भी उनका aura कैसा है क्योंकि that is the only first impression और aura कैसे बनेगा उनका if they are feeling proud to be associated with you यह दियो उनको लगता है इसलिए उनका खुश रहना satisfied रहना it's very important और क्या ज़रूरी है बताओ color combination of your walls suppose आपके young crowd है तो आपके color क्या होना चाहिए wall का yellow यह सारे brain में fire हो जाते है color देखते ही साथ यह यह यलो color है means the young crowd and full of energy full of power, full of positivity वो जैसे yellow में आते हैं brain का वो area fire हो जाता है right आप number two suppose red है red किसके लिए चाहिए red power if you enter you will start feeling powerful because you are in a powerful zone now you have the decision power you have the authority now you can take decision without calling your wife no support system no support system तो ले सकते हो यह automatically इसको बोलते है neuromarketing इसलिए आपके product के color decide होते है आपके room के color decide होते है इसलिए याद रखो कि जबी भी US का president important meeting में जाएगा तो या तो वो red टाइप एनेगा या red उसका hanky यहाँ पर लगाओ what is called red? red means power red means energy